व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखेंगे शेख हसीना से क्यों मिले अजीत डोभाल सर, अंदर की पूरी कहानी समझिए और साथ ही साथ BSF High Alert पर है तो क्या कुछ है पूरा मामला देखते हैं डिटेल में, पता लगेगा। Major Gaurav sir की वीडियो है, original video का लिंक है डिस्क्रिप्शन में। 1 2 3 गो।
डोभाल साहब को यह सब पता था, ये मैं मान नहीं सकता, ऐसा मुझे कल लगता था। तुम्हारा जो देश है उसके दो टुकड़े कर दिए, उसका बुत टूटे ना टूटे उससे क्या फर्क पड़ता है। 1971 में शेख मुजीबुर रहमान ने डिक्लेयर करा कि ईस्ट पाकिस्तान अब Bangladesh बन चुका है। तुम क्या बच्चों वाली बात कर रहे हो? पाकिस्तानी पाकिस्तानियों के गालों पे चप्पल नहीं पड़ते, अपनी औकात पे नहीं आते। यही कलमा वाला ड्रामा ये लोग कर रहे थे। हमारे जो इस्लामिक भाई हैं, साढ़े ते मुसलमान भरा हैं, इनके भरा ये घुस गए काबुल में, इनके भरा भरा ने मार मार के सुअर बना दिया इनका। ये मेरे वर्ड्स नहीं है, ये शेख हसीना के वर्ड्स हैं कि हमें यहाँ पे ईसाई देश बनाना है, आप हमारे पाले में आ जाओ। शेख हसीना ने मना कर दिया, सारा मैटर तबाह हो गया। पाकिस्तान में बड़ी एक हैप्पीनेस, एक बड़ा एक बड़ा खुशी का माहौल है पाकिस्तान।
हाँ ये तो बहुत।
पाकिस्तान में ये कह रहे हैं कि साहब ये तो बहुत ही शानदार बात हो गई और बड़ा मजा हो गया और ओए होए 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 क्या
तब भी खुश थे जब तालिबान अफगानिस्तान पे वो कर रहा था, अब इन्हीं की बैंड बजा
हम्म, तब भी
चीज़ है यार, जिस बंदे ने पाकिस्तान के हिस्से करे थे उसका बुत तोड़ दिया, तो पाकिस्तानी खुशी मना रहे हैं, बेवकूफ हैं।
रहा है। है।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे थे Chanakya Dialogues.
डायलॉग्स
इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों बड़ी विचित्र बात है, ये बड़ी अजीब सी बात है जो Bangladesh में हुआ। आज मैं आपको चार पांच पॉइंट बताता हूं कि अजीब सी बात क्यों है। Bangladesh की प्राइम मिनिस्टर जान बचा के भागती हैं क्योंकि भीड़ आ रही है उनको मारने के लिए। वो जाती हैं एक आइसोलेटेड एयरफील्ड में, एक हवाई पट्टी में। वहां से एक हेलीकॉप्टर उड़ता है, वहां से एक हेलीकॉप्टर उड़ता है और वो अगरतला में लैंड होता है।
अगरतला।
अगरतला में एक इंडियन एयरफोर्स का जहाज उनको मिलता है। जो इंडियन एयरफोर्स का जहाज वहां पे उनको मिलता है वो उनको लेकर आता है डायरेक्टली हिंडन एयरबेस, जो कि गाजियाबाद में है, यानी कि नोएडा के बिल्कुल बगल में। हिंडन एयरबेस में भारत के एनएसए अजीत डोभाल साहब प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना से मिलते हैं। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना से डोभाल साहब वहां पे क्यों मिले, पहली बात यह। दूसरी चीज ये, जब वो Bangladesh से भागी हैं वो फौज के हेलीकॉप्टर में भागी हैं। अगर फौज चाहती दोस्तों, Bangladesh की फौज चाहती तो उसको हेलीकॉप्टर ना देती और वहीं पे पकड़ लेती। फौज का उनको हेलीकॉप्टर देना, उस हेलीकॉप्टर की परमिशन भारत के एयर स्पेस में घुसने की और अगरतला में लैंड होने की और फिर वहां से जहाज उड़ के दिल्ली आने की और एनएसए के मिलने की, दोस्तों ये बात कुछ मुझे हजम नहीं हो रही। यही बात मैंने आपको ईरान के बारे में भी बोली थी, मुझे हजम नहीं हो रही है, वो बात 48 घंटे के बाद ठीक निकली।
मैं फिर बता रहा हूं, मुझे हजम नहीं हो रही।
क्योंकि उसे बोला था ना पैंतालीस मिनट है देश छोड़ने के लिए
भारत को कुछ ना कुछ तो पता था इस पूरे मैटर में, कुछ ना कुछ पता था यार।
पता कुछ डिटेल आ गई होंगी अंदर से ही।
ऐसा हो नहीं सकता कि इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करके Bangladesh आर्मी का सिविलियन हेलीकॉप्टर, चलो एक बार हमने बात समझ ली, एक बार हमने बात समझ ली, राइट।
कि होने वाला है।
दोस्तों कम्युनिकेशन होता है और कम्युनिकेशन ये होता है कि Bangladesh से एक हेलीकॉप्टर आ रहा है मिलिट्री, हम कहते हैं आने, तो जैसे ही वो इंडियन एयर स्पेस में एंट्री करता है तो हाशिमारा एयरबेस 101 स्क्वाड्रन के दो राफेल उसके आसपास उड़ना शुरू हो जाते हैं। बीच में हेलीकॉप्टर चल रहा है और यहां पे दो राफेल चल रहे हैं उसकी सुरक्षा के लिए। जैसा मैंने बोला, अगरतला में लैंड करा, वहां से ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट टेक ऑफ करा इंडियन एयरफोर्स का, यहां पे लैंड करता, यहां पे डोभाल साहब बात करते हैं। जैसी डोभाल साहब बात करते हैं, दो घंटे के अंदर कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, जो कि हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है सिक्योरिटी के, जिसमें प्रधानमंत्री स्वयं होते हैं, जिसमें प्रधानमंत्री हैं, जिसमें रक्षा मंत्री हैं, जिसमें फाइनेंस मिनिस्टर हैं, जिसमें एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, ये सारे बड़े बड़े लोग यार, होम मिनिस्टर अमित शाह जी, सारे लोग बैठे हैं। अचानक वो मीटिंग हो जाती है। फिर दोस्तों अचानक ये खबर आती है कि Shri Daljit Singh Chaudhary, honourable DG BSF is already in West Bengal, ये पहुंच चुके हैं वेस्ट बंगाल।
वो पहुंच भी चुके वहां पर। हाँ, कि वहां पर सिक्योरिटी टाइट रहने की हर एक चीज,
खबर आती है ये नहीं कि वो जा रहे हैं, खबर ये आती है कि DG BSF is already in West Bengal.
वो पहुंच चुके वहां पर,
इतनी तेज ये काम कैसे हुआ यार? क्या भारत को यह पता था कि वहां पे तख्ता पलट होने वाला है? मैं यही सोच रहा था कि नहीं यार, ऐसा भारत को कैसे पता? अगर पता होता तो भारत कुछ करने की कम से कम कोशिश करता, सफल ना भी होता, कामयाब ना भी होता, कुछ कोशिश तो करता भारत। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि इंडिया को, डोभाल साहब को यह सब पता था, ये मैं मान नहीं सकता, ऐसा मुझे कल लगता था। फिर खबर आई कि नहीं, Pranay Verma high commissioner, India का हाई कमिश्नर Bangladesh में जो ढाका में बैठते हैं, प्रणय वर्मा, वो चुपचाप मिले थे शेख हसीना से। भाई साहब ये
वहां से कन्वे कर दिया गया होगा ना।
ये मामला बड़ा पेचीदा है, ये मामला वो नहीं है जो आप और हम समझ रहे हैं, ये मामला है कुछ और। और मैं जानबूझ के कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी यहां पे नहीं डालना चाहता आपको ये बता के कि नहीं कुछ और एक साजिश है, लेकिन हां ये भी बात है, जो प्रधानमंत्री हैं दोस्तों, वो मिले लेफ्टिनेंट जनरल जॉनसन मैथ्यू से। लेफ्टिनेंट जनरल जॉनसन मैथ्यू कौन है? Lieutenant general Johnson Matthew is integrated defence staff के चीफ, उनसे मिले। वो chief of army staff general Dwivedi से मिले, और इसके अलावा वो मिले रॉ के चीफ से और इंटेलिजेंस ब्यूरो के चीफ से। और ये सारी की सारी चीजें हो रही हैं। वहां पे पता लग रहा है कि BSF is on high alert, और जब मैं पता लगा रहा हूं अपने सूत्रों से तो पता लगा कि आर्मी भी अलर्ट पे है, नेवी भी अलर्ट पे है, एयरफोर्स भी अलर्ट पे है। सबको बता दिया कि तुम सीधे हो जाओ, बिल्कुल अभी कुछ होने वाला है।
कमर टाइट, नजरें सीधी, कुछ होने वाला है।
छुट्टियां भी कैंसिल कर दी थी ना तो, याद है?
अब दोस्तों क्या होने वाला है जरा इसके ऊपर आज डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि ये जो मैटर है ना Bangladesh का, ये वो है ही नहीं जो हम सोच रहे हैं, हम समझ रहे हैं।
हम्म, छुट्टियां
अच्छा, पाकिस्तान से रिएक्शन आ रहे हैं कि बड़ा मजा आया यार, बड़ा मजा आया।
ये तो कहीं कुछ
जिस आदमी ने,
कुछ भी
वैसा हो जाए
यानी कि शेख मुजीबुर रहमान ने,
हो गया बस
तभी बेवकूफ हो जाते हैं।
जिस आदमी ने पाकिस्तान के दो टुकड़े करे, उस आदमी का स्टैचू, उस आदमी की मूर्ति, उस आदमी
तोड़ फोड़ दिया,
हाँ, खुश हो रहा है।
का बुत बांग्लादेशियों ने खुद तोड़ दिया। पाकिस्तानी खुश हो गए। हल्के लोग हैं दोस्तों, हल्की कौम है, सी कैटेगरी की बी ग्रेड कौम है।
<laughs> हाँ।
अरे उसके स्टैचू का, उसके बुत का टूटने से तुम्हें क्या फायदा?
तुम्हें क्या फायदा?
उसने तुम्हारा मुल्क तोड़ दिया बेवकूफों।
हाँ,
<laughs>
तुम्हारा जो देश है उसके दो टुकड़े कर दिए, उसका बुत टूटे ना टूटे उससे क्या फर्क पड़ता है?
उससे क्या फर्क पड़ रहा है?
ये खुश हो जाते हैं इसमें भी, ओ हो हो।
उसकी फौज तो पहले ही उसको धोखा दे चुकी है। तुम्हारे भंगड़ा डालने से क्या फर्क पड़ता है? 1971 में शेख मुजीबुर रहमान ने डिक्लेयर करा कि ईस्ट पाकिस्तान अब Bangladesh बन चुका है 71 में,
हम्म।
तब
और 75 में उसी की फौज ने उसकी हत्या कर दी, उसका मर्डर कर दिया।
हम्म।
1975 यानी कि आजादी के 4 साल के बाद उसी की फौज ने उसी का कत्ल कर दिया। यार तुम क्या बच्चों वाली बात कर रहे हो पाकिस्तानी, और बड़े ट्विटर पर जाकर बड़ा शेर बन रहे हैं कि ये हो गया और ऐसा हो गया और हमारा उनके साथ रिश्ता है कलमा वाला।
क्योंकि ये ट्विटर पे ही शेर बनते हैं, देखा है?
जब तक पाकिस्तानियों के गालों पे चप्पल नहीं पड़ते या अपनी औकात पे नहीं आते, यही कलमा वाला ड्रामा ये लोग कर रहे थे जब
कीबोर्ड वॉरियर। जूते जूते चप्पल तो हो जाते जूते।
जूते महंगे पड़ते हैं,
अफगानिस्तान के अंदर तालिबान घुसे थे।
अच्छा हाँ, इनके लिए तो जूते वेस्ट करो।
यही पाकिस्तानी थे, यही पाकिस्तानी पंजाबी, यही मोटे लाहौरी, यही अपनी ऐसी की तैसी करवा रहे थे दोस्तों।
हाँ।
जब ये कह रहे थे ओ हो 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 ओ, वो भी अगस्त का महीना था, that was fifteen अगस्त,
रगड़ दिया
हम्म।
ठीक है जी। ओहो बड़ा मजा आया, हमारे जो इस्लामिक भाई हैं, साढ़े ते मुसलमान भरा हैं, इनके भरा ये घुस गए काबुल में, इनके भरा, इनको बड़ा मजा आ रहा था कि हमारे भरा काबुल घुस गए। भरा ने मार मार के सुअर बना दिया इनका।
हाँ, सही मारता है।
और यही Bangladesh से देखो, मैं आपको बताता हूं दोस्तों, इसमें कई सारी स्टोरियां हैं बीच में, कई सारी स्टोरियां।
इनके परा तो अफगानिस्तानी भी सब इनके परा हो जाते हैं वैसे तो।
भारत को क्या करना चाहिए मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हमने कल डिस्कस करा था चाइना का रोल। हमने मोंगला पोर्ट के बारे में बात करी थी, हमने तीस्ता रिवर के बारे में बात करी थी। कुछ समय पहले, एक डेढ़ दो महीना पहले, शेख हसीना को पता था कि कुछ गड़बड़ हो रहा है। और दोस्तों इसमें अमेरिका का भी हाथ है। कहते हैं गोरा बंदा आया मेरे पास। अच्छा, ये दो महीने पहले, डेढ़ महीने पहले बता रही है Sheikh Hasina. She is saying about one and half two months back she is saying this, and she says कि गोरा बंदा आया था और उसने बोला कि म्यांमार से कुछ जमीन लेंगे, कुछ हम Bangladesh से लेंगे और यहां पे हमें एक क्रिश्चियन कंट्री बनानी है। ये मेरे वर्ड्स नहीं है, ये शेख हसीना के वर्ड्स हैं कि हमें यहां पे ईसाई देश बनाना है।
अच्छा,
वो काहे के लिए बनाना है भाई?
वो कौन था गोरा? शेख हसीना ने नहीं बताया। उसने ये बता दिया गोरा था, और गोरे ने यहां तक बोला है शेख हसीना को कि मैडम प्राइम मिनिस्टर आप हां बोल दो तो आपके चुनाव में और आपके रूलिंग में, इस पूरी प्रक्रिया में कोई नुकसान नहीं होगा आपको, आप सेफ हो, आप चिंता मत करो, आप हमारे पाले में आ जाओ। शेख हसीना ने मना कर दिया, सारा मैटर तबाह हो गया, सारा मैटर तबाह हो गया दोस्तों।
अच्छा, वहां एक कंट्री सेटअप करने की सोच रहे थे, प्लानिंग।
और वहां पे ब्रेकआउट कर गई एंटी हिंदू राइट्स, जिसको काटो, जिसको जलाओ, जिसको मारो, ये Bangladesh में चल रहा है। अच्छा, I am surprised. मैं एक और सवाल पूछना चाहता हूं, वहां पे इतने हिंदू मार दिए मार दिए, मैंने एक बात नोट करी है कि 57 मुस्लिम कंट्रीज हैं, कहीं पे भी ढंग की डेमोक्रेसी नहीं है। मैं आपको बता रहा हूं,
पॉइंट हाँ
फिफ्टी सेवन।
तो मैं ये जानना चाह रहा हूं आप लोगों से, प्लीज कमेंट में लिखिए, कोई बांग्लादेशी हैं वो भी कमेंट में लिखिए, जो पाकिस्तानी हैं आपको लिखना आता है तो आप भी लिख दीजिए, नहीं लिखना आता कोई बात नहीं।
हाँ।
सुनिए, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं यार कि क्या ऐसा है मैटर कि कोई भी इस्लामिक कंट्री में डेमोक्रेसी कभी ढंग से पनप नहीं पाई, और ऐसा
अरे यार ये तो भयंकर सर भी गजब ढंग से नहीं पनपता
पॉइंट है ये।
क्यों है? ऐसा क्यों है, मैं ये जानना चाह रहा हूं।
हम्म।
Even Indonesia which is the largest Muslim country, उसमें भी I think sixties में कू हुआ था। आज चाहे डेमोक्रेसी हो, तुर्की में आज चाहे डेमोक्रेसी हो, तुर्की में कू हो चुके हैं। पाकिस्तान का तो बेड़ा ही गर्क है, चार पांच बार पता नहीं कितनी बार मार्शल लॉ वाला
उनका उनका रिवा, रीति रिवाज है वो,
हाँ।
आता है, कोई डिक्टेटर आता है, उनका कॉन्स्टिट्यूशन फाड़ के अपने जूते साफ करता है, डस्टबिन में फेंक के चला जाता है।
हाँ बस और कौन है ऐसे आता है?
Bangladesh में भी आपने देखा, Bangladesh में तो एक साल था सेवेंटीज में, I think it was seventy five और सेवेंटी नाइन, ऐसी कोई साल था, वन ऑफ the years, वहां पे एक साल में चार कू हुए थे, और एक बार तो एक हफ्ते में दो बार हुए।
bar bar हफ्ते भर के अंदर ही। हाँ हाँ, और हफ्ते भर के अंदर ही कुछ ऐसा होता है। हाँ वही मैं कह रहा हूँ, हफ्ते भर में ही।
ये मैंने कल कवर करा था। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि वहां पे हो क्या रहा है दोस्तों। ये जो सारी बातें मैंने आपको समझाई हैं कि एनएसए साहब से मीटिंग हुई, फिर chief of army staff, raw के चीफ, आईबी के चीफ, ये अपने लेफ्टिनेंट जनरल जॉनसन वहां पे थे, और ये DG BSF का वहां पे जाना, ये भारत ऐसे एक्शन क्यों ले रहा है? भारत दोस्तों इसलिए एक्शन ले रहा है क्योंकि भारत को फिर वही 1971 का डर है। और डर क्या है 1971 का भारत को? भारत को 1971 का ये डर है कि वहां से फिर रेफ्यूजी भारत के अंदर आए, और ये भारत के लिए बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि बांग्लादेशी वैसे भी आते हैं, इनको आप रोक नहीं सकते, कभी पानी के अंदर से आएंगे, कभी कभी ये ये ज़मीन के अंदर से निकल के आते हैं, कभी छलांग मार के आते हैं, कहीं ना कहीं से ये लोग रास्ता निकाल लेते हैं भारत के अंदर घुसने का दोस्तों, और ये फिर से आएंगे।
हाँ। हाँ। टनल और कहाँ कहाँ से देखा है घुस घुस के। हम्म। हम्म।
और जिस दिन बांग्लादेशी आ गए भाई साहब, दो चार करोड़ खड़े हो गए, आप क्या कर लोगे बताओ? BSF रोक लेगी उनको? भारतीय सेना रोक लेगी? सामने ये तो बच्चे खड़े कर देंगे, औरतों को खड़ा कर देंगे। मैं आपको बात बताऊं दोस्तों, अगर भारत के बॉर्डर पे, जहां पे अभी BSF खड़ी है और आर्मी को भी आपने बोल दिया कि आप भी तैयार हो जाओ, माना कि वहां पे फौजी खड़ा है बॉर्डर पे और सामने से भीड़ आ जाती है, वो फौजी क्या करेगा?
हम्म
दोस्तों, मैं भारतीय सेना का जो फौजी है, राइट, अभी तो वहां पे BSF खड़ी है, लेकिन आर्मी को भी आपने बोल दिया कि आप तैयार हो जाओ। वहां पे अगर फौजी खड़ा है, मैं फौजी की मानसिकता से भली भांति परिचित हूं। अगर वो वहां पे फौजी अकेला खड़ा है और हजार की भीड़ आ गई, वो भिड़ जाएगा, चाहे उसकी जान चली जाए। लेकिन दोस्तों, अगर सामने किसी ने तीन बच्चे खड़े कर दिए ना, तीन बच्चे खड़े कर दिए और औरतें आके खड़ी हो गई, वो फौजी कुछ नहीं कर पाएगा।
तो इंडिया का फौजी, फौजी भी इंडियन फौजी की बात है।
आप समझ रहे हैं मैं क्या आपसे बोल रहा हूं?
हम्म।
और यही होने वाला है वहां पे, यही होगा। जिस दिन भीड़ आएगी, बच्चे और औरत सबसे आगे होंगे और मर्द होंगे 500 मीटर पीछे।
पहले हाँ। हम्म।
और वो जो फौजी है ना, वो फौजी अपना हथियार बिल्कुल कोने में रख देगा। वो कहेगा मैं इनके ऊपर गोली नहीं चला सकता। इनको ये बात पता है, इनको ये बात पता है दोस्तों।
फायदा उठाते हैं उस चीज का।
तो दोस्तों, आज की तारीख में पाकिस्तान में बड़ा जश्न मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में बड़ी एक हैप्पीनेस, एक बड़ा एक बड़ा खुशी का माहौल है पाकिस्तान में। पाकिस्तान में ये कह रहे हैं कि साहब ये तो बहुत ही शानदार बात हो गई और बड़ा मजा हो गया और ओए होए होए होए
ऐसा हो रहा है जैसा ये जुड़ गया उनसे ही।
सी से भूती है वो।
क्या चीज़ है यार, जिस बंदे ने
<laughs> समझ जो
ला
पाकिस्तान के हिस्से करे थे उसका बुत तोड़ दिया।
आप समझ रहे हो वही है।
तो पाकिस्तानी खुशी
लाले पड़े हैं इनके हर
हाँ।
मना रहे हैं।
चीज के,
बेवकूफ़ हैं, बेवकूफ़ हैं, जाहिल कौम है, पता ही नहीं क्या हो रहा है।
खुद रोटी नहीं है खाने को, भिखारी कहीं के। अच्छा हुआ उसमें ये हो गया है, पड़ोसी घर में हो गया।
ठीक है, अभी तो गेम शुरू हुआ है यार, अभी तो गेम शुरू हुआ है।
इकोनॉमी हिली पड़ी है इनकी खुद की।
हमने क्या करा था? जो हमने अफगानिस्तान में करा था वही काम हमने अब Bangladesh में करना है। वो क्या काम है जो तुम लोग घुमा रहे हो ना अपनी बात कि वहां पे रॉ वाले पकड़ेगा, वो छोड़ो ना रॉ वो पाकिस्तानियों छोड़ो।
फिर बांग हाँ।
अभी बांग्लादेशियों का जख्म है, उस जख्म के ऊपर हरे हरे डॉलर का एक मरहम लगाया जाएगा।
हम्म, हम्म।
हरा डॉलर जो होता है ना, उसका मरहम लगाया जाएगा और हरे डॉलर की मरहम से सब ठीक हो जाता है दुनिया में। हम तुम्हें दे दें, तुम हमारे बूट पॉलिश कर लो कल।
<laughs> पॉइंट है ये।
शहबाज शरीफ आके दिल्ली में Major Gaurav Arya की चाकरी करे, अगर मैं शहबाज शरीफ को बोलूं कि ले इतने डॉलर,
पॉइंट।
ठीक है। और बांग्लादेशियों का थोड़ा सा अलग मामला है, they are whatever differences of opinion I might have with the Bangladeshis, right, they are far far better than Pakistanis.
लेकिन तुमसे उनकी economy अच्छी है।
अभी डॉलर का मरहम लगेगा, अभी पूरी बातचीत होगी, मैटर सेटल हो जाएगा।
हाँ।
अफगानिस्तान का हो गया ना, ये भी सेटल हो जाएगा।
हम्म।
अफगानिस्तान के साथ तो हमारा बॉर्डर ही नहीं है भाई, we don't have any border with Afghanistan yet. Settle हो गया ना मामला। तुम्हें गालियां दे रहे हैं, तुम्हारे ऊपर बम बरसा रहे हैं, हमें कह रहे हैं कि हबीबी ये तो हिंदी है, अल हिंदी, ये तो दोस्त आई हमारी, खुशियां मनाओ, दावतें रखो, हमारे दोस्त आई, ये हमें ऐसे ग्रीट करते हैं, हमें कहते तुम्हें कहते पाकिस्तानी आया, टट टट टट, ये तुम्हारे साथ हो रहा है।
हाँ, दोस्त बोलते हैं वो।
यही चीज़ जो अफगानिस्तान में हुई थी, यही चीज़ अब Bangladesh में होगी।
अरे भैया
तुम देख लेना, एंड में जीतेगा इंडिया।
तुम्हारा तब भी भला नहीं हुआ था, अब भी नहीं होगा इन चीजों से।
जो तुम खुशियां मना रहे हो ये तुम्हारी लाहौरियों की आदत है, तुम मना लो खुशियां।
दोस्तों अब लेते हैं सवाल और जवाब। ये सवाल।
इंटरेस्टिंग टेक था सर का। और जो एक आ, पाकिस्तान का जो सटायर हुआ है तो तुम भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख देना।
सबसे मस्त लाइन होती है अगर तुम्हें लिखना आता है तो ले वरना सुन लो।
हाँ, और यही चीज है कि सर ने बहुत सही बताया कि अगर भीड़ आ गई वहां पर हर एक चीज तो किस तरीके से वो टैकल किया जाएगा, क्योंकि इंडिया कैनॉट अफोर्ड रेफ्यूजीज इतने लार्ज नंबर में, नहीं हो सकता भैया यार।
तो हाँ, और जो बताया ना कि हाँ। हाँ।
फिर वही चीज आ जाती है, फिर उनका हक दो, फिर उनको फिर घर दो, फिर उनको राशन भी दो, वही चीज होती है।
हम्म।
और इंडिया ऑलरेडी 140 करोड़ की आबादी है, आप नहीं कर सकते।
बहुत हाँ।
जैसे अभी वो आया था ना सीए आया था जिसमें कि जो पीड़ित वो जैसे माइनॉरिटी दूसरे हिंदू आ गए कुछ वहां से, उनको नागरिकता दी। अगर करोड़ों की संख्या में भाई यार कैसे ले ले कोई, कनाडा जैसे देश है, मान लो एक करोड़ खुद की उसकी आबादी है, एक करोड़ लोग अगर आबादी में चले जाए वो तो भाई उनके तो उनके तो सब चला गया।
उसमें इतना वो होगा, हाँ, डूब जाएगा।
और बात यहाँ पर अमीरी गरीबी की नहीं है, बात यहाँ पर है कि एक देश है और उस देश को भी अपने लोगों के हिसाब से चलना होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप कुछ लोगों को पनाह दे सकते हो, आप लार्ज नंबर में कभी भी पनाह नहीं दे सकते किसी भी तरीके से, और वो आपकी सिक्योरिटी थ्रेट भी होता है, आपके आम जनता के लिए भी दिक्कत आ जाती है, बहुत चीजें आती है।
सब। हम्म।
और अभी पेचीदा मामला है, देखते आगे क्या डेवलपमेंट आती है इसके ऊपर। और नो डाउट इंडिया को तो हमेशा अपना सिक्योरिटी टाइट रखनी पड़ती है भाई, देख चीन इधर है, पाकिस्तान इधर है, और अब Bangladesh में सिचुएशन ऐसी है, तो हर एक चीज है।
हाँ। हम्म।
और सिर्फ ये दो पार्टियों में या फिर ऐसे लोगों में और सरकार के बीच में नहीं होता, इसमें और भी थर्ड पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं, बाहरी ताकतें नहीं, बाहरी ताकतें।
बहुत हाँ।
पाकिस्तान वालों को तो क्या होता है, मेरा कुछ भी रॉ की साजिश है, यहाँ रॉ की साजिश नहीं है, it's not research and development wing, वहां पर कुछ और भी चल रहा है और वो भी धीरे धीरे खुलासा होगा।
बाहरी रात। हाँ। हम्म।
और ये चीज मुझे लगता है कि इंडिया में ना,
लेकिन जो भी चल रहा है ना, इन शॉर्ट इसमें पाकिस्तान का कुछ भी भला नहीं होने वाला।
और इंडिया को ना इस चीज के बारे में पहले भनक हो चुकी थी मुझे लगता है, क्योंकि जो शेख हसीना की मीटिंग होगी एम्बेसडर के साथ इंडियन एम्बेसी के, वो कन्वे कर दिया गया होगा ऐसे ऐसे, तो ये सिचुएशन अगर होती है तो आपको ये चीजें आप अपने देश के लिए प्रिकॉशंस ले लेना और हमें एक ऐसा पैसा दे देना कि हम वहां पर आके अपना फिर पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं, ऐसा कुछ देखते हैं अभी लेट आगे क्या डेवलपमेंट आती है, लेकिन
हम्म। वो ऐसी ही नहीं हुई कि हाँ। हम्म। हम्म। उसके लेकिन बेटे ने मना कर दिया है कि अब नहीं, मैं और मेरी मदर अब अ, ये जो है ना Bangladesh बोला तो दूसरा पाकिस्तान बनेगा, बिल्कुल डूबने के उस पे है, और मैं और मेरी मदर दोबारा उस कंट्री नहीं जाएंगे उसको बचाने के लिए।
कि वो पॉलिटिक्स में नहीं आएगा।
और जाना मतलब मुझे तो यही लगता है अगर इतनी बुरी वो है वहां की।
मिलते हैं आपसे वीडियो के साथ, आप भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकते हो। Bye bye, take care.